कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स आप लोगों को देना चाहूँगा मैं। देखो अक्सर क्या होता है, आप लोग पेपर देते हैं, एग्ज़ाम देकर आते हैं, आपका प्रीलियम एग्ज़ाम हो गया बच्चों, या फिर दूसरा कोई एग्ज़ाम हो गया, या फिर मॉक पेपर जो आप घर पे बैठ के देते हो, खुद से प्रैक्टिस करते हो, तो आप एक मिस्टेक करते हो, आपको नहीं करना है। आप याद रखिए, पेपर ख़त्म होने के बाद, पेपर देने के बाद घर पे आओ और जो भी आपका मिस्टेक हुआ है उसका एनालाइज करो। चाहे आपका प्रीलिम्स का जब रिजल्ट मिल जाता है तो उसमें भी आपने क्या-क्या मिस्टेक किया है उसको आप एनालाइज करो अच्छे से, ठीक है। अब जो भी मिस्टेक है उसको एक कागज़ पे लिख लो कि भाई हमारा ये ये मिस्टेक हुआ है और अगले पेपर में ये मिस्टेक्स नहीं होना चाहिए। तो अगर आपने अभी तक अपने मिस्टेक्स का एनालाइज नहीं किया है तो उसको अच्छे से एनालाइज करो और एग्ज़ाम हॉल में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आपको होता है उसको एक पेज पर अच्छे से लिख लो और कोशिश करो कि अगली बार जब एग्ज़ाम हो तो ज़रा भी उसमें प्रॉब्लम्स ना हो। इस जो बोर्ड एग्ज़ाम होगा वहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगा, ठीक है। तो ये टिप्स अगर काम आया तो आप कमेंट्स करके ज़रूर बताना, ठीक है। कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और telegram channel को भी ज्वाइन कर ले, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इसी तरह नए-नए टिप्स आपके लिए लाता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।